Hello friend, welcome Y two math classes. आज हम इस वीडियो में सीखेंगे unit digit यानी कि इकाई अंक ज्ञात करना। यह क्लास नंबर दूसरी है। हमने पहली क्लास अपने प्लेलिस्ट पर अपलोड कर दी है, आप वहां से जाकर हमारा पहला वीडियो देख सकते हैं। उसमें हमने बेसिक कॉन्सेप्ट आपको बताया है और इसमें भी मैं यानी कि पहले क्लास का एक प्रश्न लेकर आया हूं जिससे कि आपका रिवीजन हो जाए और इसके बाद मैं सेकंड टाइप आपको बताऊंगा। तो चलिए, अब हमारे पास जैसे दिया है पाँच सौ इक्कीस गुणे छः सौ चौवालीस गुणे आठ सौ बावन गुणे सात सौ तीन गुणे एक सौ चार। अब इसमें हमें बताना है कि इकाई अंक क्या होगा। तो इस तरह के प्रश्न को करने के लिए अगर हम इन सभी का गुणा करेंगे तो हमसे यानी कि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, इसलिए हमें सिर्फ unit digit ज्ञात करना है तो यानी कि इकाई अंक ज्ञात करना है तो हम क्या करेंगे, सिर्फ इकाई अंक को यानी कि दाहिनी तरफ के पहले अंक को गुणा दाहिनी तरफ के पहले अंक से ही गुणा करेंगे। जैसे यहाँ पर दिया है एक, अब एक का गुणा हम चार में करेंगे तो कितना होगा, चार हो जाएगा। अब फिर हम चार का चार का गुणा दो में करेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। अब आठ का गुणा हम दो का नहीं आठ का गुणा करेंगे तीन में तो कितना होगा, चौबीस। अब चौबीस का चौबीस का गुणा चार में नहीं कराएंगे, इसका unit digit कितना होगा यानी कि इकाई अंक चार होगा। अब चार का गुणा हम चार में कराएंगे तो कितना हो गया हमारे पास, हमारे पास यहाँ से हो गया सोलह। तो इसका इकाई अंक कितना हुआ, इकाई अंक होगा यहाँ से हमारे पास छः, यानी कि इन सभी का इकाई अंक हो गया हमारे पास छः और यही हो जाएगा हमारा सही उत्तर। तो फिर चलिए दोस्तों, अब मैं आपको टाइप वाइज कुछ प्रश्नों को बताऊंगा। जैसे पहला टाइप है हमारे पास टाइप नंबर फर्स्ट। इसमें क्या है, इसमें अगर आपको कहीं प्रश्न में जीरो, एक, पाँच और छः यानी कि इन चारों संख्याओं में से कोई एक संख्या, इन चारों संख्याओं में से कोई एक संख्या अंत में दिखाई दे, यानी कि दाएं तरफ से पहला अंक दिखाई दे, तो उसका unit digit हमेशा वही रहता है, यानी कि यही इसका unit digit रहेगा, कोई भी परिवर्तन नहीं होगा। तो जैसे प्रश्न में दिया है हमारे पास, इस तरह के प्रश्नों को प्रश्न कैसे पूछेगा हमारे प्रश्न में, जैसे दे दिया हमारे पास पच्चीस, अब इसकी पावर हम कितना भी कर दें, सौ, दो सौ, हज़ार, दो हज़ार, लाख, दो लाख, कितना भी पावर कर दें तो इसका unit digit कितना होगा, वही हो जाएगा इसका unit digit, यानी कि unit digit सेम रहेगा, इसका unit digit पाँच ही रहेगा। तो इसी तरीके से अगर जीरो ले लिए, जैसे हमने सौ की पावर मान लिया पचास कर दिए, तो अब अब इसका unit digit कितना होगा, इसका unit digit यानी कि इकाई अंक हमेशा जीरो ही रहेगा, चाहे जितना भी पावर बढ़ा दे। यहाँ पे पाँच सौ करेंगे तो भी जीरो, पाँच हज़ार करेंगे तो भी जीरो। तो इसी तरीके से अगर एक को ले लिए, जैसे एक को लिया हमने इक्कीस, अब इक्कीस की पावर, इक्कीस का पावर कितना भी कर दें, जैसे चौरासी, इसका पावर भी चौबीस और इसका भी पावर कितना भी करेंगे, लेकिन इसका इकाई अंक क्या होगा, इकाई अंक एक ही रहेगा। यह रहा पहला टाइप, यानी कि अगर इन चारों में से कोई अंक आपको इकाई अंक में दिखाई दे तो उसका unit digit वही रहता है, यानी कि सेम। और हाँ, पावर के रूप में रहेगा तभी ही, अगर पावर में रहेगा तभी, जैसे इसमें भी पावर, इसमें भी पावर, पावर के रूप में रहेगा तो हम इस नियम को फॉलो करेंगे। तो फिर चलिए अब हम देखते हैं अगला टाइप, यह तो रहा पहला। अब देखेंगे हम टाइप नंबर दूसरा, यानी कि सेकंड टाइप। इसमें क्या है, इसमें अगर आपको टाइप नंबर सेकंड, इसमें इस टाइप में हम सीखेंगे कि अगर चार और नौ की पावर, चार और नौ की पावर पावर सम, यानी कि इवन इवन संख्या मिले, सम संख्या मिले तो तो उसका unit digit हमेशा कितना रहेगा, छः और एक। यानी कि अगर इकाई अंक नौ रहेगा तो इस उसकी पावर अगर सम रहेगी तो हमारे पास unit digit एक होगा, और इकाई अंक अगर चार रहेगा और उसका पावर सम रहेगा तो उसका इकाई अंक हमेशा छः मिलेगा। तो चलिए, और दूसरा है, यानी कि इसी में दूसरा है, चार और नौ की पावर अगर विषम है यानी कि ऑड संख्या है तो ऑड मिले तो इसमें इकाई अंक क्या होगा, इसमें इकाई अंक चार और नौ हो जाएगा। यानी कि अगर इकाई अंक चार दिखाई देगा तो उसका चार ही रहेगा और नौ दिखाई देगा तो नौ हुई, लेकिन उसकी पावर विषम होनी चाहिए। तो जैसे हमने प्रश्न ले लिया, अब देखिए इस पर प्रश्न हमसे कैसे पूछता है। जैसे हमने ले लिया एग्जाम्पल में, एग्जाम्पल में एक सौ चौदह प्लस नौ नौ की पावर अड़तालीस, यानी कि एक सौ चौदह की पावर दो सौ बयालीस प्लस नौ की पावर अड़तालीस प्लस दो सौ चौबीस की पावर नौ सौ बत्तीस प्लस में चौवालीस की पावर इक्यासी प्लस उन्नीस की पावर पैंतालीस। अब इस तरह के प्रश्न को देखकर बच्चे डर जाते हैं, लेकिन आपको डरना नहीं है। इसका नियम हमने ऊपर लिखा दिया है। तो जैसे देखिए यहाँ पर इकाई अंक कितना है, चार है, तो इसकी पावर कितनी है, इसकी पावर सम है, यानी कि इसकी पावर सम संख्या है। तो हमने नियम में क्या लिखा था, अगर चार की पावर सम हो तो इसका इकाई अंक कितना होता है, छः, तो इसका इकाई अंक कितना हो जाएगा, छः। उसके बाद प्लस, अब यहाँ कितना दिया है, नौ, नौ की पावर अड़तालीस, यानी कि यह भी सम संख्या है, तो नौ की पावर सम हो तो उसका इकाई अंक कितना होता है, एक, तो यहाँ से हो जाएगा एक, फिर प्लस है तो प्लस। अब यहाँ पर देखिए दो सौ चौबीस, इसका भी इकाई अंक सम है, तो यहाँ पर भी हो जाएगा छः, प्लस में चौवालीस की पावर इक्यासी। अब यहाँ पर इसका इकाई इसका पावर विषम आ गया है, तो हमने क्या लिखा था नियम में, चार की पावर विषम हो तो उसका इकाई अंक वही होता है, यानी कि चार ही होगा, तो यहाँ से इसका इकाई अंक चार हो गया। उसके बाद प्लस, अब यहाँ पर दिखा लिखा है उन्नीस की पावर पैंतालीस, जो कि इसकी भी पावर विषम है, तो नौ की पावर विषम है तो क्या लिखे लिखे थे हमने नियम में, नौ की पावर विषम हो तो उसकी भी इकाई अंक नौ ही होगा, तो यहाँ से हो गया नौ। अब इन सभी को हम जोड़ लेंगे, तो यहाँ से हो गया छः एक सात, सात छः तेरह, तो यहाँ पर देखिए इकाई अंक कितना है, तीन, हम तेरह को नहीं जोड़ेंगे, सिर्फ इकाई अंक को।
यहाँ से हम सिर्फ इकाई अंक को जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा चार तीन सात, तो और सात नौ सोलह, सात नौ सोलह। लेकिन हमें पूछा क्या है, इकाई अंक, तो इसमें इकाई अंक कितना है छः, यानी कि इसका इकाई अंक छः हो जाएगा और यही हो जाएगा हमारा सही उत्तर। तो फिर चलिए दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि यह दोनों टाइप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो फिर अब इसमें इकाई अंक में हमारे पास एक टाइप और बचता है और वह हम अगली वीडियो में आपको सिखाएंगे। तो फिर आज के लिए बस इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। तो फिर चलिए अब हम मिलते हैं अगली क्लास में और आज के लिए बस इतना ही।